साल 2007 में दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर वॉरेन बफेट ने एक फेमस mutual fund house के साथ एक मिलियन डॉलर की बेट लगाई थी कि बड़े बड़े एक्सपर्ट टीम्स वाले mutual fund भी लॉन्ग टर्म में एक सिंपल से index fund को बीट नहीं कर सकते। और 10 साल बाद वो ये शर्त एक काफी बड़े डिफरेंस के साथ जीत भी गए। इसलिए वॉरेन बफेट कहते हैं कि एक नो नथिंग इन्वेस्टर जिसे इन्वेस्टिंग के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं है, उसके लिए index funds एक बेस्ट ऑप्शन है। और अगर आप भी इसी कैटेगरी में आते हैं तो ये आगे का वीडियो आपके लिए है। Mutual fund और index fund है तो दोनों बाई बाई, बस दोनों में मामूली सा डिफरेंस है, जिसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए एक mutual fund में किसी ने पाँच सौ रुपए लगाए, किसी ने हजार रुपए और किसी ने दो हजार। हजारों लोगों के इन्वेस्टमेंट से mutual fund के पास सौ करोड़ रुपए इकट्ठे हो गए। अब हर mutual fund के पास बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स की एक टीम होती है जो ये डिसाइड करती है कि ये पैसा किस किस कंपनी में और कितना कितना इन्वेस्ट करना है। जबकि index fund में ऐसी कोई लंबी चौड़ी एक्सपर्ट टीम्स नहीं होती, वो बस सिंपली किसी इंडेक्स को फॉलो करते हैं। लेकिन पहले ये समझते हैं कि इंडेक्स होता क्या है। इंडेक्स कुछ चुनी हुई कंपनीज की लिस्ट होती है जो मार्केट के उतार चढ़ाव को बताती है। एग्जाम्पल से आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। जो सेंसेक्स है वो देश की टॉप थर्टी कंपनी का इंडेक्स है, निफ्टी फिफ्टी देश की टॉप फिफ्टी कंपनीज का इंडेक्स है, और भी जैसे बैंक निफ्टी या और कई तरह के इंडेक्स और भी होते हैं। मान लीजिए कि आपने पाँच सौ रुपए निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में लगाए, तो यहाँ कोई एक्सपर्ट की टीम नहीं है जो डिसाइड करेगी कि ये पैसा कहाँ लगाना है। निफ्टी फिफ्टी में किस कंपनी की कितनी वैल्यू है उस हिसाब से पैसा ऑटोमेटिकली देश की टॉप फिफ्टी कंपनीज में इन्वेस्ट हो जाएगा। और मान लीजिए कल को कोई कंपनी लॉस खाकर टॉप फिफ्टी की लिस्ट से बाहर हो जाती है, तो उस कंपनी में से शेयर बेचकर वही पैसा टॉप फिफ्टी में ऐड हुई नई कंपनी में लगा दिया जाएगा। अब लगे हाथ कुछ और भी डिफरेंसेस हैं, उनकी भी बात कर लेते हैं। Mutual fund के अंदर पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग चलती रहती है, यानी कि मार्केट के उतार चढ़ाव के हिसाब से एक्टिवली स्टॉक्स की खरीद और बेच चलती रहती है। लेकिन index fund के अंदर अगर कोई बदलाव हुआ है और ये बदलाव ज्यादातर क्वार्टरली अपडेट होते हैं, तो पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग तभी होगी अगर कोई चेंजेस आए हैं, अदरवाइज नहीं। नेक्स्ट जो मेजर डिफरेंस है इन दोनों के बीच वो है एक्सपेंस रेशियो का। Mutual fund एक एक्टिव फॉर्म ऑफ इन्वेस्टिंग है, इसलिए mutual fund में हायर मैनेजमेंट फीस और एक्सपेंसेस होने के कारण एक्सपेंस रेशियो वन परसेंट, one point five percent और टू परसेंट तक का भी हो सकता है। लेकिन index fund passive form of investing है, सो इसके अंदर इतनी सारी एक्टिविटीज इन्वॉल्व नहीं होती, जिस कारण इसका एक्सपेंस रेशियो 0.1 परसेंट से 0.3 परसेंट तक हो सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं कि क्यों हमें Index fund के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। पहला रीजन है लो चार्जेस। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि इसमें बहुत ही कम चार्जेस लगते हैं और इन फ्यूचर इस एक्सपेंस रेशियो का हमारे रिटर्न्स पर बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है। दूसरा, डाटा ये कहता है कि जनरली ये पैसिव फॉर्म ऑफ investing है, वो ज्यादातर इन्वेस्टमेंट एक्सपर्ट प्रोफेशनल्स को बीट कर देती है। मींस के ज्यादातर mutual fund index fund को बीट नहीं कर पाते। यही कारण है कि वॉरेन बफेट कहते हैं कि जो नो नथिंग इन्वेस्टर्स हैं, जो ज्यादा रिसर्च नहीं कर सकते, उनके लिए ये बेस्ट फॉर्म ऑफ investing है। लेकिन मैं एक बात क्लियर कर दूं कि ऐसा नहीं है कि आपको mutual fund में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर कोई mutual fund index fund से ज्यादा रिटर्न्स दे रहा है, उसकी पास्ट हिस्ट्री में भी वो अच्छे रिटर्न्स दे रहा है, तो आप ऐसे mutual fund के साथ जा सकते हैं। अब जब आप index fund के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको ट्रैकिंग एरर के बारे में जरूर पता होना चाहिए। जिस इंडेक्स में आपका फंड इन्वेस्ट कर रहा है और इंडेक्स के टोटल रिटर्न्स और आपके फंड ने जो रिटर्न दिया है उसके बीच जो डिफरेंस होता है उसे ही ट्रैकिंग एरर कहते हैं। एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो जाएगा। मान लीजिए निफ्टी फिफ्टी ने एक साल में चौदह परसेंट का रिटर्न दिया है, बट आपने जिस कंपनी के फंड में पैसा लगाया उसने तेरह पॉइंट पांच परसेंट का रिटर्न दिया है, तो ये जो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का डिफरेंस है यही है ट्रैकिंग एरर। ट्रैकिंग एरर होने के main reasons. Number one, cash holding. हर फंड हाउस कुछ पैसा हमेशा होल्ड करके रखता है, सारा इन्वेस्ट नहीं करता। सो जो पैसा इन्वेस्ट ही नहीं हुआ उसका रिटर्न तो कम होगा ही। वो पैसा जो आपके फीस और एक्सपेंस रेशो में कट गया उससे भी ये डिफरेंस मेंटेन होता है। नंबर तीन, इसके अलावा मान लीजिए कि एक कंपनी से स्टॉक बेचकर दूसरी में इन्वेस्ट करना है, तो सेल करने के बाद दूसरी कंपनी का स्टॉक मिलता ही नहीं, तो जितना टाइम ये पैसा इन्वेस्ट ही नहीं हुआ वो भी ट्रैकिंग एरर का कारण बनता है। I hope आपको index fund के बारे में आसानी से समझ आ गया होगा। रुकिए रुकिए, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.